नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, गोमती चक्र एक समाधान अनेक, यह है आज का टॉपिक आप सभी के लिए। जीवन में हमें अनेक परेशानियों का सामना करना पड़ता है। कुछ परेशानियां स्वयं ही समाप्त हो जाती हैं, जबकि कुछ समस्याओं के निदान के लिए विशेष प्रयास करने पड़ते हैं। तंत्र शास्त्र के माध्यम से जीवन की कई समस्याओं का निदान किया जा सकता है। गोमती चक्र एक ऐसा पत्थर है जिसका उपयोग तंत्र क्रियाओं में किया जाता है। यह बहुत ही साधारण सा दिखने वाला पत्थर है, लेकिन इसका यह बहुत प्रभावशाली लाभ होता है। जी हाँ, आइए जानते हैं इसी के बारे में। गोमती चक्र की उत्पत्ति भगवान विष्णु के चक्र से उस समय हुई जब देव दानव दोनों मिलकर के समुद्र मंथन करने लगे। पृथ्वी उसके भयंकर रगड़ एवं गर्जना से उत्पन्न हो गई। रोती बिलखती गाय के रूप में वह भगवान विष्णु की शरण में गई। भगवान विष्णु ने अपने चक्र से समुद्र में ऐसी भयंकर चक्रावात गोलाकार तरंग उत्पन्न किया कि मंदराचल उसी में फंसकर अत्यंत तीव्र गति से पृथ्वी से ऊपर उठकर घूमने लगा। इस चक्र को ही भंवर कहा गया है। इस भंवर में फंसकर बड़े-बड़े जलपोत डूब जाते हैं। इस भयंकर वेग से मंदराचल के निचले सतह से अनेक पत्थर लावा बनकर के बाहर छिटकने लगे तथा अनेक मणियां, बहुमूल्य धातुएं तथा अन्य वस्तुएं जैसे शंख इत्यादि भी छिटक कर बाहर निकलने लगे। कुछ अति कीमती रत्न, पत्थर इत्यादि घर्षण से पिघल गए, किंतु ऊपर पानी की सतह पर आते ही ठंडे पड़ने लगे, जो भंवर की अबाध तीव्र गति के कारण गोल रूप लेते चले गए। इनकी संख्या धीरे धीरे इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि भंवर हल्का पड़ने लगा और अंत में समुद्र मंथन को रोकना पड़ गया। वरुण यानी कि जल के निचले सतह पेंदे और गोरूप धारिणी माता पृथ्वी के ऊपरी सतह के मध्यवर्ती रत्न धातु इत्यादि गोमृत्तिका या गोमिट्टी या गोमती चक्र के नाम से जाने गए। रहस्य विज्ञान के प्रवर्तक वरुण देव जल के संघर्षमय रासायनिक संयोग के कारण इसके अंदर शक्तिशाली अति विचित्र शक्तियों का समावेश हो गया और गोमता यानी कि गौ माता पृथ्वी के आशीर्वाद से इसमें धन संपदा इत्यादि प्रदान करने की शक्तियां भी समाविष्ट हो गईं। गोमती चक्र एक अत्यंत शक्तिशाली उग्र रासायनिक प्रभाव वाला जल से उत्पन्न प्राकृतिक पदार्थ है, जिसका नियम से और जिसके लिए उपयुक्त है यह प्रयोग करें तो अनेक विघ्न बाधा से निश्चित मुक्ति मिल सकती है आपको।
तंत्र शास्त्र के अंतर्गत तांत्रिक क्रियाओं में एक ऐसे दिव्य पत्थर का उपयोग किया जाता है जो दिखने में बहुत ही साधारण होता है, लेकिन इसका प्रभाव असाधारण होता है। तंत्र शास्त्र के ज्ञाता इस पर अनेक विधि पूजन कर इसे प्राण प्रतिष्ठा से विशेष सिद्धि दायक बना देते हैं। जी हाँ, गोमती चक्र के साधारण तंत्र उपयोग आइए जान लेते हैं। मानसिक शांति, रोग और भय से मुक्ति, दरिद्रता से मुक्ति, कोर्ट कचहरी के मामलों में राहत, भूत प्रेत बाधा, शत्रु पीड़ा, संतान प्राप्ति और खासकर धन संचय में इसकी सिद्धि के विषय में अनेकों मत मतांतर देखे गए हैं। कुछ इसे स्वयं सिद्ध बताते हैं तो कहीं इसकी सिद्धि के निर्देश मिलते हैं। होली, दिवाली तथा नवरात्र इत्यादि प्रमुख त्योहारों पर गोमती चक्र की विशेष पूजा की जाती है। ग्रहण या अमावस्या भी महत्वपूर्ण और सिद्धिदायक माने जाते हैं। अन्य विभिन्न मुहूर्तों के अवसर पर भी इनकी पूजा लाभदायक मानी जाती है, जैसे गुरु पुष्य योग, सर्वसिद्धि योग तथा रवि पुष्य योग पर इसकी पूजा करने में घर में सुख शांति बनी रहती है। जी हाँ, अगर पूजा करते हैं इसकी तो घर में सुख और शांति आती है। खासकर मारण, सम्मोहन, वशीकरण, स्तंभन, उच्चाटन जैसे प्रयोग में और व्यापार वृद्धि, अचल, स्थिर लक्ष्मी, शत्रु भय, पीड़ा, देह व्याधि, दुस्वप्न जैसे विषयों में इसका प्रयोग अत्यंत प्रभावी देखा गया है। लेकिन अभिमंत्रित करने से गोमती चक्र का प्रभाव सौ गुना बढ़ जाता है। सबसे पहले ये बताना उचित समझता हूँ कि आप जान लें कि गोमती चक्र क्या है। ये गोमती चक्र कम कीमत वाला एक ऐसा पत्थर है जो गोमती नदी से मिलता है। विभिन्न तांत्रिक कार्यों तथा असाध्य रोगों में इसका प्रयोग होता है। असाध्य रोगों को दूर करने तथा मानसिक शांति प्राप्त करने के लिए लगभग दस गोमती चक्र लेकर के रात को पानी में डाल देना चाहिए तथा सुबह उठकर पानी को पी जाना चाहिए। इससे पेट जनित सभी रोग दूर हो जाते हैं। यदि शत्रु बढ़ गए हों तो जितने अक्षर का शत्रु का नाम है उतने गोमती चक्र लेकर के उस पर शत्रु का नाम लिखकर उन्हें जमीन में गाड़ दें तो शत्रु परास्त हो जाएंगे। प्रमोशन नहीं हो रहा है तो एक गोमती चक्र लेकर शिव मंदिर में शिवलिंग पर चढ़ा दें और सच्चे हृदय से प्रार्थना करें, निश्चय ही प्रमोशन के रास्ते खुल जाएंगे। यदि गोमती चक्र को लाल सिंदूर के डिब्बों में घर में रखें तो घर में सुख शांति बनी रहती है। यदि पति पत्नी में मतभेद हो तो तीन गोमती चक्र लेकर के घर के दक्षिण में हलू बलजाद कह करके फेंक दें। ईश्वर चाहेंगे तो धीरे धीरे ये मतभेद समाप्त हो जाएगा। गोमती चक्र को होली के दिन थोड़ा सिंदूर लगा करके शत्रु का नाम उच्चारण करते हुए जलती हुई होली में फेंक दें, आपका शत्रु भी मित्र बन जाएगा। यदि किसी का स्वास्थ्य अधिक खराब रहता हो अथवा जल्दी जल्दी अस्वस्थ होता हो तो चतुर्दशी को ग्यारह अभिमंत्रित गोमती चक्रों को सफ़ेद रेशमी वस्त्र पर रख करके सफ़ेद चंदन से तिलक करें, फिर भगवान मृत्युंजय से अपने स्वास्थ्य रक्षा का निवेदन करें और यथाशक्ति महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें तथा पाठ के बाद छह चक्र उठाकर किसी निर्जन स्थान पर जाकर तीन चक्रों को अपने ऊपर से उसार कर अपने पीछे फेंक दें और पीछे देखे बिना वापस आ जाएं ताकि बचे तीन चक्रों को किसी शिव मंदिर में भगवान शिव का स्मरण करते हुए शिवलिंग पर अर्पित कर दें और प्रणाम करके घर आ जाएं। घर आकर चार चक्रों को चांदी के तार में बांधकर अपने पलंग के चारों पायों पर बांध दे तथा शेष बचे एक तो ताबीज का रूप दे करके गले में धारण कर लें। यदि आपके बच्चे अथवा परिवार के किसी सदस्य को जल्दी जल्दी नज़र लगती हो तो आप शुक्ल पक्ष की प्रथमा तिथि को ग्यारह अभिमंत्रित गोमती चक्र को घर के पूजा स्थल में माँ दुर्गा की तस्वीर के आगे लाल या हरे रेशमी वस्त्र पर स्थान दें। फिर रोली इत्यादि से तिलक करके नियमित रूप से माँ दुर्गा को पांच अगरबत्ती अर्पित करें। अब माँ दुर्गा का कोई भी मंत्र जप करें। जप के बाद अगरबत्ती के भभूत से सभी गोमती चक्रों पर तिलक करें। नौमी को तीन चक्र पीड़ित पर से उसार कर दक्षिण दिशा में फेंक दें और एक चक्र को हरे वस्त्र में धारण कर ताबीज का रूप देकर के माँ दुर्गा की तस्वीर के चरणों से स्पर्श करवाकर पीड़ित के गले में डाल दें, ताकि बचे सभी चक्रों को पीड़ित के पुराने धुले हुए वस्त्र में बांधकर अलमारी में आपको रख देना है। यदि आपको नज़र जल्दी लगती हो तो पांच गोमती चक्र लेकर के किसी सुनसान स्थान पर जाएं, फिर तीन चक्रों को अपने ऊपर से सात बार उसार कर अपने पीछे फेंक दें तथा पीछे देखे बिना वापस आ जाएं। बाकी बचे दो चक्रों को तीव्र प्रवाह के जल में प्रवाहित कर दें। यदि आपका बच्चा अधिक डरता हो तो शुक्ल पक्ष के प्रथम मंगलवार को हनुमान जी के मंदिर में जाकर के एक अभिमंत्रित गोमती चक्र पर श्री हनुमान जी के दाएं कंधे के सिंदूर से तिलक करके प्रभु के चरणों में रख दें और एक बार श्री हनुमान चालीसा का पाठ करें। फिर गोमती चक्र उठा करके लाल कपड़े में बांधकर बच्चे के गले में डाल दें। यदि आप कितनी भी मेहनत क्यों न करें परंतु आर्थिक समृद्धि आपसे दूर रहती हो और आप आर्थिक स्थिति से संतुष्ट न होते हों तो शुक्ल पक्ष के प्रथम गुरुवार को 21 अभिमंत्रित गोमती चक्र लेकर के घर से पूजा स्थल में भी माँ लक्ष्मी एवं श्री विष्णु की तस्वीर के समक्ष पीले रेशमी वस्त्र पर स्थान दें। फिर रोली से तिलक करके प्रभु से अपने निवास में स्थायी वास करने का निवेदन तथा समृद्धि के लिए प्रार्थना करके हल्दी की माला से ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र की तीन माला जप करें। इस प्रकार सवा महीने जप करने के बाद अंतिम दिन किसी वृद्ध तथा नौ वर्ष से कम आयु की एक बच्ची को भोजन करवा करके दक्षिणा दे करके विदा करें। यदि व्यवसाय में किसी कारण से आपका व्यवसाय लाभदायक स्थिति में नहीं हो तो शुक्ल पक्ष के प्रथम गुरुवार को तीन गोमती चक्र, तीन कौड़ी एवं तीन हल्दी के गांठों को अभिमंत्रित कर किसी पीले कपड़े में बांधकर धन स्थान पर रखें। यदि आपको अचानक आर्थिक हानि होती हो तो किसी भी मास के प्रथम सोमवार को 21 अभिमंत्रित गोमती चक्रों को पीले अथवा लाल रेशमी वस्त्र में बांधकर धन रखने के स्थान पर रखकर हल्दी से तिलक करें। फिर माँ लक्ष्मी का स्मरण करते हुए उस पोटली को लेकर के सारे घर में घूमते हुए घर के बाहर आकर किसी निकट के मंदिर में रख दें। यदि आप अधिक आर्थिक समृद्धि के इच्छुक हैं तो अभिमंत्रित गोमती चक्र और काली हल्दी को पीले कपड़े में बांधकर धन रखने के स्थान पर रखें। यदि आपके परिवार में खर्च अधिक होता है, भले ही वह किसी महत्वपूर्ण कार्य के लिए ही क्यों न हो, तो शुक्रवार को 21 अभिमंत्रित गोमती चक्र लेकर के पीले या लाल वस्त्र पर स्थान देकर के धूप दीप से पूजा करें। अगले दिन उनमें से चार गोमती चक्र उठाकर घर के चारों कोनों में एक एक को गाड़ दें। तेरह चक्रों को लाल वस्त्र में बांधकर धन रखने के स्थान पर रख दें और शेष किसी मंदिर में अपनी समस्या निवेदन के साथ प्रभु को अर्पित कर दें। यदि आपके गुप्त शत्रु अधिक हो गए हैं अथवा किसी व्यक्ति की काली नज़र आपके व्यवसाय पर लग गई हो तो 21 अभिमंत्रित गोमती चक्र एवं तीन लघु नारियल को पूजा के बाद पीले वस्त्र में बांधकर मुख्य द्वार पर लटका दें। गोमती चक्रों को यदि चांदी अथवा किसी अन्य धातु की डिब्बी में सिंदूर तथा चावल डाल करके रखें तो ये शीघ्र शुभ फल देते हैं। सात गोमती चक्रों को शुक्ल पक्ष के प्रथम अथवा दीपावली पर लाल वस्त्र में अभिमंत्रित करके पोटली बना करके धन स्थान पर रखें। व्यापार में वृद्धि के लिए दो गोमती चक्र लेकर के उसे बांधकर ऊपर चौखट पर लटका दें और ग्राहक उसके नीचे से निकलें तो निश्चय ही व्यापार में वृद्धि होती है। धन लाभ के लिए ग्यारह गोमती चक्र अपने पूजा स्थान में रखें, उनके सामने श्री नमः का जप करें। इससे आप जो भी कार्य या व्यवसाय करते हैं उसमें बरकत होती है और आमदनी बढ़ने लगती है। यदि बार बार गर्भ गिर रहा हो तो गोमती चक्र लाल कपड़े में बांधकर कमर में बांध दें तो गर्भवती का गर्भ गिरना बंद हो जाता है। यदि कोई कचहरी जाते समय घर के बाहर गोमती चक्र रखकर उस पर दाहिना पांव रखकर जाए तो उस दिन कोर्ट कचहरी में सफलता प्राप्त होती है।
चांदी में जड़वा करके बच्चे के गले में पहना देने से बच्चों को नज़र नहीं लगती है तथा बच्चा स्वस्थ बना रहता है। यदि घर में भूत प्रेतों का उपद्रव हो तो गोमती चक्र लेकर के घर के मुखिया के ऊपर से घुमा करके आग में डाल दें तो घर से भूत प्रेत का उपद्रव भी समाप्त हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए गोमती चक्र से रिलेटेड। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।